तो आज हम सीखेंगे कैसे करते हैं अपने विंडोज़ 11 के अंदर अपने graphic card को अपडेट। तो बेसिकली ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, सबसे पहले तो आपको अपना इंटरनेट चाहिए होता है अपने graphic card को अपग्रेड अपडेट करने के लिए। तो सबसे पहले आपको अपना इंटरनेट चाहिए एंड आपको अपने ब्राउज़र चाहिए होते हैं, या फिर आप मैनुअली भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले सेटिंग्स में चल जाते हैं, आई मीन स्टार्ट में चल जाते हैं, इस पर राइट क्लिक कर लेना है एंड राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे डिवाइस मैनेजर पे जाना पड़ेगा। डिवाइस मैनेजर पे क्लिक करते ही कुछ इस प्रकार से आपका इंटरफेस खुल जाएगा। तो इसको इस वाले इंटरफेस में आपको जाना है, या फिर आप सिंपली सर्च कर सकते हैं डिवाइस मैनेजर, तो उससे भी आपका ये वाला खुल जाएगा। तो डिवाइस मैनेजर इस पर आप क्लिक कर लेंगे तो आपका यहाँ पे खुल जाएगा। तो ऐसे भी करके आप इस वाले को खोल सकते हैं, या फिर अगर ये दोनों चीज़ नहीं होता तो आप कंट्रोल पैनल से भी डायरेक्टली खोल सकते हैं। तो यहाँ पे खोलने के बाद आपको जाना पड़ेगा अपने डिस्प्ले अडाप्टर्स पे। तो डिस्प्ले अडाप्टर्स पे आप जैसे देख पा रहे हैं, एक Intel U H D graphic six twenty है और दूसरा है यहाँ पे एनवीडिया का GeForce M X one thirty. तो ये दो graphic card लगे हुए हैं हमारे कंप्यूटर में। तो आपके हिसाब से आपके कंप्यूटर में भी हो सकता है कोई भी graphic card, चाहे इंटेल को हो या एनवीडिया या फिर ए एम डी का। तो हमारे यहाँ पे एनवीडिया का लगा हुआ है GeForce M X one thirty and दूसरा जो इंटीग्रेटेड होते हैं वो लगा हुआ है। तो आज इसी को करने वाले हैं हम अपडेट। तो अपडेट करने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करना है, सिंपली आपको करना है इस पर राइट क्लिक एंड जाना पड़ेगा इसके अपडेट ड्राइवर पे। तो जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे अपडेट ड्राइवर दिखा जा रहा है, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है, या फिर आप चाहे तो प्रॉपर्टी से भी जा सकते हैं। तो कोई भी एक पे क्लिक कर सकते हैं एंड वहाँ से अपडेट हो जाएगा। तो अपडेट वाले पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से खुल जाएगा एंड यहाँ पे search automatically for drivers and browse my computer for drivers, ये दो ऑप्शंस आ रहे हैं। तो अगर आप इस फर्स्ट वाले पे क्लिक करते हैं तो ऑटोमेटिकली थ्रू इंटरनेट आपका इस वाले graphic card का अब जो भी ड्राइवर्स होगा वो आ जाएगा। और दूसरा जो कि है browse my computer for drivers, उसका आपको मैनुअली डालना पड़ेगा ड्राइवर को। तो ये है मैनुअली डालने वाला और ये है ऑटोमेटिकली। तो ऑटोमेटिकली पे अगर आप क्लिक करते हैं तो वो इंटरनेट के अंदर सर्च कर लेगा एंड उसके लिए इंटरनेट ज़रूरत पड़ेगी। जैसे कि देख पा रहे हैं the best driver for your devices are already installed. तो इसका मतलब ये है कि आपका जो भी ड्राइवर है वो ऑलरेडी इंस्टॉल्ड हो रखा है, तो इसके लिए आपको अपडेट हो चुका है। दूसरा तरीका है जहाँ पे अगर प्रॉपर्टीज़ पे जा सकते हैं एंड उसके बाद यहाँ पे ड्राइवर पे जाके देखेंगे तो यहाँ पे भी अपडेट ड्राइवर का सेटिंग दिखा रहा होगा। और ये देख सकते हैं जैसे कि लास्ट जो कि अपना अपडेट था वो इस डेट पे आया था one zero seven twenty one. तो ये अपना ड्राइवर डेट है जो कि लास्ट चेंज हुआ था एंड अपडेट आया था आई I mean mean. तो उसको देख सकते हैं आप। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं ड्राइवर वर्जन कौन सा है और उसके हिसाब से भी आप अपडेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे अपना जो ड्राइवर डेट है वो बहुत पहले का नहीं है, रिसेंटली का है। उसके बाद यहाँ पे आप चाहे तो मैनुअली भी इसको अब अपने ड्राइवर को अपडेट कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पे ब्राउज़ करना पड़ेगा एंड जहाँ पे फोल्डर होगी आपके ड्राइवर्स होंगे वहाँ पे आपको चूज़ करना पड़ेगा।
तो फ़िलहाल के लिए तो अभी नहीं है यहाँ पे। तो यहाँ पे एक तरीका है, जैसे आपको मैंने बताया वैसे आप कर सकते हैं एंड अपने यहाँ पे ड्राइवर को अपडेट कर सकते हैं। तो सपोज़ ये दो मेथड हो चुके हैं आपके, और तीसरा जो मेथड है वो यहाँ पे ये है कि आपको अपने ब्राउज़र में जाना पड़ेगा एंड जो भी आपका जिस graphic card होगा उसके हिसाब से आपको यहाँ पे सेम प्रोडक्ट का graphic card सर्च करके डाउनलोड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जैसे कि देख पा रहे हो इंटेल का ये है, तो इंटेल का कुछ ऐसा है, Intel driver support and assistant, तो ऐसा कुछ है इंटेल डी एस ए। तो इसके हिसाब से ये आपको डाउनलोड करना पड़ता है अगर आपका इंटेल का हो, जैसे कि मेरा इंटेल का है। और बाकी इसके हिसाब से इसमें लिखा रहता है कि कौन कौन से वर्जन को ये सपोर्ट करता है और ऐसे ही है। तो ये आपको कुछ प्रकार से डाउनलोड करना पड़ेगा। बाकी ये देख सकते हैं इसका यू आर एल है, तो एग्जैक्ट यू आर एल आपका भी होगा। तो ये एक चीज़ हो गई। बाकी जो दूसरी चीज़ है वो यहाँ पे ए एम डी का है। ए एम डी का जो कि जैसे कि अपना रहता है graphic card, तो ए एम डी का भी ऑटो डिटेक्ट टूल है, मतलब graphic card कौन सा है वो पता चल जाता है, वो भी एक चीज़ सिस्टम अच्छा है इसका। तो ए एम डी से भी आप कर सकते हैं अपडेट। तो सबके जी पी यू के अपने अपने ड्राइवर होते हैं, जैसे कि अपना इंटेल हो गया, ए एम डी हो गया, एनवीडिया हो गया। और एनवीडिया का भी यहाँ पे है कुछ इस प्रकार से एनवीडिया ड्राइवर डाउनलोड्स, तो एनवीडिया का तो ऑटोमेटिकली आपका हो जाएगा। और जी फोर्स एक्सपीरियंस ड्राइवर है इसका, तो ये आपका ऑटोमेटिकली जो भी आपके कंप्यूटर में graphic card रहता है उसके हिसाब से ये अपडेट दे देता है। तो ये तीन थे अपने जो कि थे यहाँ से ड्राइवर अपडेट करने के लिए। तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं एंड वहाँ पे मैनुअली भी आप इसको अपडेट कर सकते हैं। तो सपोज़ हमने कोई भी डाउनलोड कर लिया एंड वहाँ पे इंस्टॉल कर लेंगे, तो आपको वापस जाना पड़ेगा इसको अपने स्टार्ट पे, एंड स्टार्ट पे जाने के बाद आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा टास्क मैनेजर पे। तो टास्क मैनेजर पे जाके देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि आपका कंप्यूटर में कौन सा graphic card है, या फिर आप सिंपली यहाँ पे भी लिख सकते हैं टास्क मैनेजर एंड यहाँ पे आ सकते हैं। तो उसके बाद जाना है आपको परफॉर्मेंस में, और परफॉर्मेंस पे जाने के बाद आप नीचे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे एक जी पी यू ज़ीरो होगा एंड जो दूसरा होगा जी पी यू वन होगा। तो जी पी यू ज़ीरो आपका प्राइमरी graphic card है and G P U zero आपका सेकेंडरी है। तो अपना यहाँ पे जो डेडिकेटेड वाला लगा है वो यहाँ पे जी पी यू वन है, जैसे कि Nvidia GeForce M X one thirty, तो ये हमारा डेडिकेटेड है, मतलब एक्सटर्नल लगाया गया है, and G P U zero अपना इंटीग्रेटेड था। तो इस वाले graphic card को हमको अपग्रेड अपडेट करना है, तो उसके हिसाब से आप उसका नाम कॉपी पेस्ट कर सकते हैं एंड सर्च कर सकते हैं अपने ब्राउज़र पे, और उसके बाद ड्राइवर डाउनलोड लिख सकते हैं, जिससे आपका यहाँ पे उसका ड्राइवर पर्टिकुलरली डाउनलोड हो जाएगा। तो उसको हमने सर्च कर लिया एंड यहाँ पे जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे GeForce M X one thirty Nvidia लिखा आ रहा है, तो इसको क्लिक कर लेते हैं एंड उसका ड्राइवर डाउनलोड कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने इसको खोल दिया एंड यहाँ पे कुछ इस प्रकार से खुल चुका है अपना पेज। तो यहाँ पे आपको देखो डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो उसमें आपको जाना पड़ेगा एंड वहाँ पे डाउनलोड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे अपना खुल चुका है कुछ इस प्रकार से। और इस वाले पेज पे आना है आपको ड्राइवर्स पे क्लिक करना पड़ेगा। ड्राइवर्स पे क्लिक करने के बाद आपको डाउनलोड नाउ का ऑप्शन आ रहा होगा, तो आपको डाउनलोड नाउ पे क्लिक करना है एंड डाउनलोड नाउ पे क्लिक करते ही आपका यहाँ पे ऑटोमेटिकली यहाँ पे ड्राइवर हो जाएगा अपडेट। या फिर आप चाहे तो मैनुअली भी ड्राइवर सर्च कर सकते हैं, जैसे कि अपना जी फोर्स हो गया या फिर किस प्रकार का मॉडल है, सब आपको सर्च करना पड़ेगा। और कौन सी सीरीज़ है, प्रोडक्ट सीरीज़, तो हमारी यहाँ प्रोडक्ट सीरीज़ है एम एक्स हंड्रेड।
उसके बाद एम एक्स का कौन सा वर्जन है तो वहाँ पे हमारा 130 है। फिर उसके बाद आपका सिस्टम, ऑपरेटिंग सिस्टम, तो यहाँ पे विंडोज़ 11 है अपना, तो आपके हिसाब से आप चेंज कर सकते हैं। फिर लैंग्वेज आपको चूज़ करना है एंड डाउनलोड टाइप आपको चूज़ करना है। तो हमने डाउनलोड टाइप ऑल पे रखा है, तो आप अपने हिसाब से भी चेंज कर सकते हैं। उसके बाद एक्सेप्ट कर लेना है। यहाँ पे आपको दिखा जा रहा है कि आपका आ, कौन सा कौन सा ड्राइवर आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा एंड कौन सी डेट को वो अपडेट हुआ था लास्ट टाइम। तो ये तो चीज़ यहाँ पे दिखाई जा रही है, तो इसके हिसाब से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं एंड इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है। डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ पे जाना पड़ेगा, वापस ड्राइवर्स पे जाना पड़ेगा एंड यहाँ पे भी जैसे कि देख पा रहे हैं ये अपडेट थी लास्ट, तो उसके हिसाब से वहाँ पे ये अप टू डेट है, यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि। और अगर नहीं है तो आप यहाँ पर गेट डाउनलोड्स करके वहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। सिंपली राइट क्लिक प्रॉपर्टीज़ या फिर अपडेट ड्राइवर्स पे जाके आपको ब्राउज ब्राउज करना पड़ेगा मैनुअली एंड उसको सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे करने के बाद नेक्स्ट दबा देना है एंड आपका यहाँ पे हो जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से करते हैं अपने विंडोज़ 11 के अंदर अपने graphic card को अपडेट। तो आशा करता हूँ आपको सभी स्टेप समझ आ गए होंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।